जब से मैं डिज्नी और रिलायंस के पॉसिबल मर्जर को कवर कर रहा हूँ, मैं स्टार्टिंग से एक बात कह रहा हूँ कि इस मर्जर में काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस आ सकती मैंने पहले भी बोली है कि रिलायंस के पास अंधा पैसा है, पर रिलायंस अंधा नहीं है।
ये बात फॉर
श्योर मर्जर करने का एक सबसे बड़ा रीजन ये था कि रिलायंस आया ही यहाँ पे मोनोपोली बनाने। अगर सोनी और जी का मर्जर हो जाता तो वो रिलायंस से भी बड़े बन जाते इस मार्केट में, जो कि रिलायंस को नहीं चाहिए। इसलिए वो नेक्स्ट बड़े प्लेयर डिज्नी को खाने वाले थे, लेकिन अब कॉम्प्लिकेशन फिर से प्राइस पे आ गया। ये बात तो मैंने तुमको पहले भी बताई है कि दोनों पार्टीज़ नेगोशिएट कर रहे हैं कि डिज्नी ज़्यादा पैसे मांग रहा है, रिलायंस कम देना चाह रहा है। सोनी और जी के मर्जर कैंसिल हो जाने की वजह से रिलायंस थोड़ा और कम पैसा मांग रहा है। अब डिज्नी ने जब स्टार को खरीदा था, तब स्टार की वैल्यू थी 14 बिलियन डॉलर। डिज्नी जब इसको बेचने निकला, तब वैल्यू रह गई 10 बिलियन डॉलर्स, और ये भी डिज्नी की खुद की दी गई वैल्यू है। चार बिलियन डॉलर्स ऑलरेडी खप गए, लेकिन उसके बाद रिलायंस ने मार्क किया कि भाई हम तो छह बिलियन डॉलर ही देंगे। रिलायंस ने इसी चीज को थोड़ा और नीचे घेर दिया, जो कह रहे हैं कि वो अब 4.5 बिलियन डॉलर्स देंगे। इससे 51% रिलायंस के पास आएगा, 40% डिज्नी के पास जाएगा एंड 9% मर्डॉक फैमिली के पास रहेगा। मर्डॉक फैमिली डिज्नी से पहले जो फॉक्स के ओनर्स थे। अब ऐसा हुआ क्यों, रिलायंस ने नीचे क्यों घेर दिया? सबसे बड़ा रीजन यही है सोनी जी मर्जर, क्योंकि आप सभी को आईसीसी की टीवी डील का पता होगा। डिज्नी ने आईसीसी की टीवी डील कर रखी है, जहाँ पे जी के पास एक्सक्लूसिव टीवी राइट्स मिलते हैं आईसीसी के टूर्नामेंट स्क्रीन करने के लिए।
लेकिन
लेकिन वो डील तब हुई थी जब सोनी और जी का मर्जर होना था एंड जी ने बोला था कि सोनी और जी का मर्जर हो जाए तब बहुत आसानी से पैसे दे देंगे, लेकिन अब मर्जर नहीं हुआ तो कहां से पैसे दोगे?
वन
1.5 बिलियन डॉलर्स की डील है जो जी अब पैसे तो नहीं चुका पाएगा, यानी आईसीसी टीवी डील वापस डिज्नी के पास आ जाएगी एंड वो उसकी वैल्यू थोड़ी घेर देता है।
क्योंकि अब
आगे से सीधा पैसा आएगा नहीं, पैसे को बनाना पड़ेगा। लेकिन अभी भी इसके दो ऑप्शन है, शायद जी 1.5 बिलियन डॉलर्स के इस डील को कंप्लीट करे एंड अपने पास राइट्स रखे। कम ऑन यार, जी के पास तो खुद के स्पोर्ट्स चैनल्स भी नहीं है, वर्ल्ड कप कहाँ दिखाएंगे जी सिनेमा पर। एंड ये भी हो सकता है कि इतनी कम वैल्यू पे डिज्नी एग्री ना करे एंड फाइनली ये मर्जर कैंसिल हो जाए। हाँ भाई, मर्जर यहाँ पे भी कैंसिल हो सकता है। अब देखो मेरा पता क्या ओपिनियन है, जब तक सोनी जी मर्ज हो रहा था मैं चाह रहा था कि चलो रिलायंस डिज्नी को भी हो जाने दो, लेकिन अब वो नहीं हो रहे तो भयंकर ये भी नहीं होना चाहिए, मोनोपोली नहीं होगी भाई।
डिज्नी
डिज्नी अपने अंदर के शेर को जगा और लड़ इनसे। मतलब रिलायंस आज तक जिस भी मार्केट में गया है वहां पे कब्जा किया है। बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होगा अगर डिज्नी ने यहाँ से फाइट बैक कर लिया। भारती एयरटेल से कुछ सीखो कि कैसे रिलायंस की तोड़ पे गोड्डा रखना है। लेकिन एनी हाउ डिज्नी ने फुद्दूपना किया कि नहीं भाई हम तो थक गए, हमें कुछ करना ही नहीं है इंडिया में, तो फिर नेगोशिएशन वगैरह करके पांच छह बिलियन डॉलर्स में भेज देंगे। और आपके क्या ओपिनियंस है इस पे हमें कमेंट्स में जरूर बताएं।
वेल क्या?
इंस्टाग्राम पे Hollywood Blockbuster India को फॉलो कर ले एंड ऐसे इंटरेस्टिंग कंटेंट के लिए you know. <clears throat>